हेलो फ्रेंड्स ग्यानी स्टूडियो में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है उम्मीद करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे दोस्तो यदि आप मेरे चनल से जूलना चाहते हैं तो नीचे दिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करना बिलकुल न भूलें तो चलिए दोस्तो आज की ये स्वीडियो में मैं आपको बताती हूं कि यदि आप अपने सपने में चाफल लेखते हैं तो फिर इसका क्या प्रभाव हो सकते हैं जी हैं दोस्तो सपने जो होते हैं अमोमन हर व्यक्ति कभी न कभी जरूर होता है और आप जो भी सपने देखते हैं उनका आपके जीवन में भी कोई न कोई असर जरूर होता है तो दोस्तो जो तिस्तास्त्र के अनुसार यदि आप अपने सपने में चावल यने की राइस देखते हैं तो फिर जो आने वाला समय है वह आपके लिए आप अच्छा भी कह सकते हैं और आप अच्छा नहीं भी कह सकते हैं ऐसा क्यों? क्योंकि दोस्तो यदि आप अपने सपने में चावल देखते हैं तो फिर इसका प्रभाव यह होता है कि आपको आने वाले समय में धन की प्राप्ती होने वाली है लेकिन दोस्तो यह जो धन है वह आपको काफी कटनाई से मिलेगा आपको इसके लिए काफी परिस्रम और काफी मेहनत करने पगेगी जिसके बाद ही आपको धन की प्रापती हो सकेगी लेकिन दोस्तों यदि आप देखें तो यह अच्छी ही बात है क्योंकि मेहनत तो हर चीज में करने ही पड़ती है और आपको मेहनत करने के बाद कुछ न कुछ जरूर प्रापत होता है लेकिन इस सपने में आपको धन की प्राप्ती होने वाली है तो उमेद करती हूँ कि यह जानकारी आपको पसंद आई होगी यदि यह जानकारी आपको पसंद आई है तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और वैल आइकन को भी दबाईए ताकि इसी तरह के वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास तक पहुच सके